दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि इंस्टाग्राम अकाउंट के अंदर अगर आपकी chat history, message, reels, photos कुछ भी अगर आपका डिलीट हो गया है तो उसे कैसे रिकवर करें। अगर आप उसे रिकवर करना चाहते हैं तो आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने स्मार्टफोन पर जाना है और स्मार्टफोन के अंदर जहां कहीं भी आपका इंस्टाग्राम हो आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन के अंदर चले जाना है। यह हमारे पास इंस्टाग्राम है तो हम अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशन पर चले जाते हैं। यहाँ पर जाने के बाद कुछ इस टाइप से हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट यहाँ पर शो होता है। इसके अंदर ऊपर हमारे पास ये थ्री डॉट लेयर्स दिखती है। इस थ्री लेयर्स के अंदर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन हमें देखने को मिलता है settings and privacy. Setting and privacy के अंदर आपको क्लिक करना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके पास कुछ इस टाइप का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर आपको स्क्रॉल अप करना है और स्क्रॉल अप करने के बाद अचीव एंड डाउनलोडिंग पर क्लिक करना है। यहाँ से अगर आपकी किसी भी टाइप के फ़ोटोज़ थे उनको अचीव एंड डाउनलोडिंग के अंदर यहाँ पर सेव कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे की ओर जाना है और यहाँ से सबसे पहले आपको अपना अकाउंट का एक स्टेटस को चेक करना है कि आपके अकाउंट का स्टेटस है वो यहाँ पर सभी जगह पर टिक लगे हुए हैं या फिर नहीं है। इसके बाद दोस्तों आपको बैक निकलना है और बैक निकलने के बाद वापस थ्री लेयर्स पर जाना है। फिर जाना है आपको your activity के अंदर। Your activity पर आप जैसे ही क्लिक करोगे अगर आपके फ़ोटोज़, वीडियोज़, रील्स कुछ भी रिसेंटली डिलीट हुआ है तो आपको रिसेंटली डिलीटेड वाले ऑप्शन पर जाना है और यहाँ से अपना रिसेंटली डिलीट हुए फ़ोटोज़, वीडियोज़, रील्स को यहाँ से रिकवर कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों लेकिन अगर आपके इसके अलावा कुछ और चीज़ें आपकी डिलीट हुई है तो आप एच यू में जाकर चेक कर सकते हैं, जहां पर आपको काफ़ी पुरानी अपनी फ़ोटोज़, वीडियोज़ यहां पर मिल जाएगी। इसके साथ दोस्तों आपको अपने स्मार्टफोन पर जाना है और नीचे की ओर इंस्टाग्राम के अंदर जाना है। यहाँ पर दोस्तों अब आपको अपना क्या है कि जो हिस्ट्री है, अपना पुराना बायोडाटा वो आप डाउनलोड करें ताकि आपने पिछले समय की जो डाउनलोडिंग्स थी वो सारी आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। सिंपली आपको यहाँ पर जाना है, अपने अकाउंट को सेलेक्ट करना है और अपनी इन्फॉर्मेशन को यहाँ से एज ए ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। पास्ट में अगर आपने कोई डाउनलोडिंग्स डाल रखी तो वो सारी भी यहाँ पर शो हो जाएगी। उन डाउनलोडिंग्स डेटा को आप डाउनलोड करिए और डाउनलोड करने के बाद क्या करेंगे दोस्तों कि आप उस चीज़ को यहाँ से यूज में ले सकते हैं, क्योंकि अगर आपका किसी भी कारणवश आपके स्मार्टफोन से कुछ भी आपकी चैट हिस्ट्री डिलीट हो गई है तो वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने स्मार्टफोन की जितने भी चीज़ें यहाँ से डाउनलोड हो गई है उन्हें रिकवर कर पाएंगे। तो I hope guys आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और आपको अपनी जो बैकएंड से डिलीट हुई चैट हिस्ट्री मैसेज को रिकवर करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं।
ये तरीका बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही यूनिक है जो आपके बहुत ज़्यादा काम का है। तो अगर गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching this video.